सपने में आलू खोदना या सपने में खुद को या किसी और को आलू खोदते हुए देखना एक बहुत ही अच्छा और शुब सपना माना जाता है जो कि जीवन में किसी बड़ी उपलब देके मिलने की और संकेत करता है साथ ही यह सपना आपके अंदर मौजूद किसी खास तरह के गोड़ गिप्टिट टेलेंट को भी पहचानने की और संकेत करता है क्योंकि यह टेलेंट आपका जीवन बदल सकता है जिसको आप सपने की विभी नवस्थाओं के माध्यम से सही से समझ सकते हैं जैसे अगर कोई सपने में खुद को खेत में आलू खोदते हुए देखता है और बहुत सारे आलू को खोद कर बाहर निकालते हुए देखता है तो यह सपना जीवन में किसी काम या योजना से मिलने वाले बड़े मुनाफे या लाब की उरही संकेत करता है लेकिन अगर कोई सपने में जमीन से आलू खोदते हुए तो देखता है लेकिन कोई भी आलू जमीन से बाहर नहीं निकाल पाता है या खराब या सड़े हुए आलू खोदते हुए देखता है तो यह सपना जीवन में किसी गलत फैसले के ले लिये जाने की और संकेत करता है जिसके नुकसान से बचने के लिए आपको हाल ही में लिए गए अपने किसी कीमती फैसले के बारे में फिर से पुनविचार करने की जरूरत है इसी बात की और यह सपना संकेत करता है और अगर कोई सपने में खेट से आलू खोदते हुए बहुत ही ज़्यादा बड़े और अच्छे आलू को निकालते हुए देखता है तो यह सपना आपके अंदर मुझूद किसी खास तरह के टेलेंट या योग्यता के छिपे होने की और संकेत करता है जिसको अगर आप समय रहते पहचान लेते हैं तो यह टेलेंट आपको भविश्य में बहुत सी बड़ी सपलताय दिलाने के लिए जरूरत से ज़्यादा काफी होगा और आप खुद को बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली भी महसूस करेंगे और अगर कोई सपने में किसी और को आलू खोदते हुए देखता है तो यह सपना भी काफी अच्छा माना जाता है और दूसरों के सहयोग से मिलने वाली बड़ी सफलता या मुनाफे की और संकेत करता है और अगर कोई सपने में जमीन से खोद कर निकाले गए आलू के धेर को देखता है तो यह सपना जीवन में जल्द ही मिलने वाले किसी बड़े मुनाफे की और संकेत करता है